हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से Rudra Nursing Express में हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक microbiology के अंतर्गत आज हम लोग bacterial growth के बारे में डिस्कशन करेंगे। Bacterial growth क्या होता है, इसको कौन-कौन से फैक्टर्स जो हैं प्रभावित करते हैं। यहाँ आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही नोट्स प्रदान किए जाते हैं। और जो फ्रेंड इस चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल दबा के ऑल पे क्लिक कर लें ताकि आप सभी को हमारे नर्सिंग से रिलेटेड वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि bacterial growth क्या होता है। ठीक है, तो bacteria are unicellular organisms. Bacteria कैसे होते हैं? यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, एक कोश के जीव होते हैं। That tends to reproduce asexually. ठीक है, जिनमें रिप्रोडक्शन कैसा होता है, इनमें एसेक्सुअल टाइप का रिप्रोडक्शन होता है। ठीक है, अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के भी काफ़ी टाइप्स होते हैं, तो इसमें कौन सा टाइप्स लेंगे हम? बाइनरी फिजन। ठीक है, तो बाइनरी फिजन द्वारा जो है ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है इनमें। ठीक, बाइनरी फिजन को हिंदी में क्या कहते हैं? द्विखंडन विधि। ठीक है, तो यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि एक सेल जो है वो दो सेल में डिवाइड होती है। क्लियर है। चलिए, bacterial growth is the increase in the number of bacterial cells rather than the increase in their cell size. ठीक है, यहाँ पे होता क्या है कि बैक्टीरियल का साइज जो है इंक्रीमेंट नहीं होता है। होता क्या है यहाँ पे कि जो सेल्स होती हैं वो डिवाइड होकर अपनी संख्या में वृद्धि करती हैं। क्लियर है। चलिए, the growth of this bacterial cells take place in exponential manner. यहाँ पे जो सेल्स की संख्या जो बढ़ती है वो कौन से मैनर में बढ़ती है? याद रखिएगा, एक्सपोनेंशियल मैनर में बढ़ती है। एक्सपोनेंशियल तरीका क्या होता है? मैनर मीन्स तरीका। ठीक है, तो यहाँ पे एक्सपोनेंशियल तरीका का मतलब है कि जैसे कोई एक सेल है वो आपकी डिवाइड हुई, पहले दो में डिवाइड होगी। क्लियर है, दो से चार में होगी, चार से आठ में होगी। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि सेल जो है ट्वाइस टाइम जो है डिवाइड हो रही है। इसी को हम क्या कहते हैं? एक्सपोनेंशियल मैनर कहते हैं। क्लियर है। जैसे कि आप ये फिगर में देख रहे हैं, देखिए यहाँ पे एक सेल है, एक सेल से क्या हो गई हमारी दो सेलें जो है डिवाइड हो गई। क्लियर है। ऐसे ही जो है ये प्रत्येक सेल जो है फिर दो में डिवाइड होगी, इस तरह टोटल चार हो जाएंगी सेल्स। ठीक है, तो इस प्रकार जो है ये आगे की ओर फर्दर जो है डिवाइड करती रहती हैं। क्लियर है। चलिए अब हम देख लेते हैं थोड़ा सा प्रोसेस कि किस प्रकार जो है इसमें डिवाइडेशन होता है। तो सबसे पहले क्या होता है कि जो हमारा क्वाइड डीएनए होता है इसमें रेप्लिकेशन होता है। ठीक, तो ये देखिए यहाँ पे दो भागों में हमारा टूट गया है। ठीक, अब क्या होता है कि दोनों सेल के बीच में जो है कॉन्स्ट्रक्शन प्रारंभ होता है। ठीक है, जैसे कि आप ये फिगर में देख रहे हैं, देखिए यहाँ पे ही कॉन्स्ट्रक्शन हुआ, एक यहाँ पे कॉन्स्ट्रक्शन हुआ। कॉन्स्ट्रक्शन का मतलब संकुचन। ठीक है, संकीर्ण। तो जब ये संकुचन होगा तो ये दोनों ओर जो है संकुचन होता है और अंदर की ओर जो है क्रमशः धीरे धीरे जो है होता रहता है। ठीक है, होता रहता है, होता रहता है। अल्टीमेटली क्या होगा कि आपकी जो सेल्स होती हैं वो दो में डिवाइड हो जाएंगे। क्लियर है। तो इस प्रकार जो है सेल्स की संख्या में इंक्रीमेंट होता है। क्लियर है। The time taken for a bacterial cell to double is called a generation time. ठीक है, तो जनरेशन टाइम क्या आता है? वह टाइम जिसमें कोई सेल डबल हो जाती है, यानी कि जितने समय में कोई सेल हमारी डबल हो जाती है तो उस टाइम को हम क्या कहते हैं? जनरेशन टाइम कहते हैं। क्लियर है। चलिए, the generation time varies among a different species of bacteria based on the environmental condition they grow in.
यानी कि कहने का मतलब क्या है यहाँ पे, जो बैक्टीरिया अपने इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ग्रो करते हैं, अलग-अलग बैक्टीरिया में जो है ना जनरेशन टाइम अलग-अलग होता है। क्लियर है? चलिए इनको हम जो है एग्जाम्पल के तरीके से समझ सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से। जैसे कि देखिए एग्जाम्पल याद रखिएगा आपका क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस है, ठीक है। तो ये जो बैक्टीरिया होता है is the fastest growing bacteria that has a generation time of 10 minute. इसमें जनरेशन टाइम कितना है? 10 मिनट, यानी कि 10 मिनट में जो है हमारी सेल डबल हो जाएगी यहाँ पे। क्लियर है? इसी प्रकार जो है आपका एस्चेरिचिया कोलाई है, has a doubling time of 20 minute. आप यहाँ पे देख रहे हैं जो डबलिंग, जो सेल जो है हमारे यहाँ पे डबल हो रही है, कितने मिनट में डबल हो रही है? 20 मिनट में डबल हो रही है। कौन सी? एस्चेरिचिया कोलाई। इसी प्रकार जो है माइकोबैक्टीरियम जो ट्यूबरक्लोसिस होती है is one of the slowest growing bacteria. यहाँ पे जो बैक्टीरिया की जो डबलिंग रेट होती है बहुत ही धीमे होती है, ठीक है, यानी कि 12 से 16 घंटा जो है उसको लग जाते हैं एक सेल को दो सेल बनने में, ठीक है, दो सेल में डिवाइड होने में उसको 12 से 16 घंटे लग जाते हैं। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि जनरेशन टाइम जो है अलग-अलग बैक्टीरिया में अलग-अलग स्पीसीज में अलग-अलग होती है। क्लियर है? चलिए अब हम देखेंगे कि बैक्टीरिया को कौन-कौन से फैक्टर्स जो हैं प्रभावित करते हैं। तो सबसे पहला हमारा क्या है? न्यूट्रिएंट्स है। क्लियर? तो न्यूट्रिएंट्स में क्या होता है? The nutrients means the organic and inorganic material obtained from environment for the bacterial growth and multiplication. ठीक है, बैक्टीरिया के ग्रोथ के लिए और उसके मल्टीप्लिकेशन के लिए यानी कि संख्या में इंक्रीमेंट के लिए जो है ये इन्वायरमेंट से जो है कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ जो हैं, मटेरियल जो है ऑब्टेंड करते हैं। इन्हीं को हम क्या कहते हैं? न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। क्लियर है? The nutrients are characterized into two, ठीक है, यानी कि इनको हमने जो है दो कैटेगरी में डिवाइड किया। एक आपका होता है मेजर न्यूट्रिएंट्स, दूसरा होता है आपका माइनर न्यूट्रिएंट्स। क्लियर है? चलिए, the major nutrients is required in a large amount. जो मेजर न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनको जो ऐसे बैक्टीरिया जो होते हैं उनको ज़्यादा मात्रा में जो है न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है, उनको हम मेजर न्यूट्रिएंट्स कहेंगे। और ऐसे बैक्टीरिया जिनको कम न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता पड़ती है उनको जो हम लोग माइनर न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। क्लियर है? चलिए अब हम देखेंगे कि मेजर न्यूट्रिएंट्स में कौन-कौन से आ जाते हैं आपके। तो याद रखिएगा कार्बन हो गया आपका, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, सल्फर है, फास्फोरस है, मैग्नीशियम है, आयरन है, पोटेशियम है, ऑक्सीजन है और कैल्शियम है। ठीक है, तो ये जो है हमारे क्या है, मेजर न्यूट्रिएंट्स हैं। इसी प्रकार कुछ हमारे माइनर न्यूट्रिएंट्स भी होंगे। ठीक है, तो याद रखिए कौन-कौन से हैं माइनर न्यूट्रिएंट्स। आपका मैंगनीज हो गया, कोबाल्ट है, जिंक है, कॉपर है, मॉलिब्डेनम है। क्लियर है? चलिए अब हम बात करते हैं टेम्परेचर के, कि किस प्रकार जो है टेम्परेचर जो है, आ, बैक्टीरिया के मल्टीप्लिकेशन को, ग्रोथ को इफेक्ट करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे टेम्परेचर रेंज। ठीक है, यानी कि सच अ रेंज, कोई भी ऐसा रेंज जिसमें बैक्टीरिया ग्रोथ कर सके उसको हम क्या कहेंगे, टेम्परेचर रेंज कहेंगे। क्लियर है?
Growth does not occur above the maximum और below the minimum of this range. कहने का मतलब क्या है कि कोई भी बैक्टीरिया तभी ग्रोथ करेगा जब उसको उपयुक्त टेम्परेचर रेंज मिले। क्लियर। अब टेम्परेचर रेंज से ज़्यादा टेम्परेचर भी अगर मिल रहा है तो भी बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं करेगा, अगर टेम्परेचर रेंज से नीचे का टेम्परेचर उसको मिल रहा है तब भी बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं करेगा। क्लियर है। चलिए अगला क्या हमारा ऑप्टिमम टेम्परेचर। ठीक है, the temperature at which bacteria can grow at maximum rate. ठीक है, यानी कि ऐसा टेम्परेचर, ऐसा टेम्परेचर जिस पर बैक्टीरिया जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में ग्रोथ करता है, अपनी संख्या को ज़्यादा मात्रा में जो है डबलिंग कर लेगा। क्लियर है, तो वो टेम्परेचर क्या कहलाएगा आपका, ऑप्टिमम टेम्परेचर कहलाएगा। ठीक, तो ऑप्टिमम टेम्परेचर क्या हो गया, ऐसा टेम्परेचर जिस पर जो है बैक्टीरिया सबसे ज़्यादा ग्रोथ करता है। क्लियर है। In the case of most pathogenic bacteria, ठीक है, जो ज़्यादातर जो आपके पैथोजेनिक जो बैक्टीरिया होते हैं जो डिजीज़ कॉज करते हैं, ठीक है, उनके लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर कितना रखा गया है, 37 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि 37 डिग्री सेंटीग्रेड पर पैथोजेनिक बैक्टीरिया जो है मैक्सिमम ग्रोथ करेगा। क्लियर है। चलिए, temperature range and optimum temperature are different for different species. ठीक है, यहाँ पे भी जो है अलग-अलग स्पीसीज के लिए टेम्परेचर रेंज और ऑप्टिमम टेम्परेचर कैसा होगा, अलग-अलग होगा। क्लियर है। चलिए अब हम देखेंगे कि टेम्परेचर के आधार पर जो हम लोग बैक्टीरिया का किस प्रकार क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। तो सबसे पहला हमारा थर्मोफिलिक। ठीक है, तो थर्मोफिलिक बैक्टीरिया क्या होते हैं, the micro organism that prefers और लव the temperature beyond 40 degree centigrade, यानी कि ऐसे बैक्टीरिया जो 40 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर को चाहते हैं, लव करते हैं ऐसे टेम्परेचर को जिसमें आसानी से वो ग्रोथ कर सकें। तो वो कितना टेम्परेचर है, याद रखिएगा 40 डिग्री सेंटीग्रेड। तो ऐसे टेम्परेचर को जिसमें बैक्टीरिया ग्रोथ करते हैं उनको हम क्या कहेंगे, थर्मोफिलिक बैक्टीरिया कहेंगे। क्लियर है। एग्जाम्पल याद रखिएगा स्ट्रेप्टोकॉकस थर्मोफिलस। क्लियर है। चलिए अगला क्या हमारा हाइपर थर्मोफाइल्स, यानी कि हाइपर का मतलब क्या होगा, ज़्यादा, यानी कि कौन सा टेम्परेचर होगा यहाँ पे, the micro organism that grows in temperature more than 80 degree centigrade, यानी कि ऐसे बैक्टीरिया जो 80 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा टेम्परेचर पर ग्रोथ करते हैं, ऐसे बैक्टीरिया को हम क्या कहेंगे, हाइपर थर्मोफाइल्स कहेंगे। क्लियर है। एग्जाम्पल याद रखिएगा पाइलोरोवस, फ्यूमेरी और थर्मोटोगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा मीजोफिल्स है। ठीक, the the microbes that grow in the range of 20 to 40 degree centigrade, यानी कि कोई भी ऐसे बैक्टीरिया जो 20 टू 40 डिग्री सेंटीग्रेड पर ग्रो कर सकते हैं उनको हम मेसोफिल्स बैक्टीरिया कहते हैं। क्लियर है। एग्जाम्पल याद रखिएगा एस्चेरिचिया कोलाई। नेक्स्ट क्या हमारा सैक्रोफाइल्स है। The microbes that grow between zero to 20 degree centigrade are called as psychrophiles. ठीक है, यानी कि ऐसे कोई भी बैक्टीरिया जो 0 से 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर ग्रोथ करते हैं ऐसे बैक्टीरिया को हम क्या कहते हैं, सैक्रोफाइल्स कहते हैं। एग्जाम्पल याद रखिएगा स्यूडोमोनास फ्लोरोसेंस। क्लियर है। चलिए अगला क्या हमारा क्रायोफाइल्स। तो याद रखिएगा जहाँ भी कहीं भी अगर क्रायो वर्ड लग जाता है उसका मतलब क्या होता है, कोल्ड से, ठीक है, ठंडा। तो क्रायोफाइल्स क्या होते हैं? The microbe that grow is less than ten degree centigrade, यानी कि ऐसे बैक्टीरिया क्या होते हैं कि टेन डिग्री सेंटीग्रेड से कम टेम्परेचर पर भी जो है बैक्टीरिया आसानी से ग्रोथ कर जाते हैं। एग्जाम्पल याद रखिएगा यर्सिनिया। चलिए अगला क्या है? Solute and water. The micro organism is separated from the environment by the selectively semi permeable membrane, ठीक है। यानी कि बैक्टीरिया में आप जानते हैं कि बैक्टीरिया में जो है सेमी परमेबल मेम्ब्रेन होता है। ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन जो है आउटर एनवायरनमेंट को जो है अंदर के एनवायरनमेंट से अलग करती है। क्लियर है। The membrane also plays a vital role in maintaining the internal solute and water content. और इसका दूसरा काम क्या होता है, जो सेल्स के अंदर जो सॉल्यूट या आयंस होते हैं उनके कंसंट्रेशन को जो है ये मेंटेन करके रखेगा। क्लियर है। चलिए अगला पॉइंट है हमारा, when the environment is change in terms of water और solute concentration in the outside environment, ठीक है। यानी कि बैक्टीरिया के बाहर जो सॉल्यूट और आयंस का जो कंसंट्रेशन होता है, अगर एनवायरनमेंट चेंज होता है तो याद रखिएगा ऐसे केस में सॉल्यूट और आयंस का कंसंट्रेशन भी चेंज हो जाता है, ठीक है। तो जब चेंज हो जाता है तो क्या होता है कि इंटरनल जो एनवायरनमेंट होता है, बैक्टीरिया के अंदर का जो एनवायरनमेंट होता है उसको कौन मेंटेन करके रखेगा, आपकी सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, ठीक है। It affect the internal content due to the semi permeability nature of membrane, ठीक है। क्योंकि जब बाहर का एनवायरनमेंट चेंज हुआ है तो निश्चित स्वाभाविक बात है कि अंदर का जो सॉल्यूट या आपके जो आयंस है उनका भी कंसंट्रेशन चेंज होगा, ठीक है। चलिए, the surrounding environment medium और सॉल्यूशन कैन बी हाइपरटोनिक। याद रखिएगा जो बाहर का एनवायरनमेंट होता है, ठीक है, या मीडियम जो होता है या कोई भी बाहर का जो सॉल्यूशन है, ठीक, जिसके अंदर मैंने अभी आपको बताया था सॉल्वेंट, सॉल्वेंट है, सॉल्यूट है और आयंस होते हैं, क्लियर है, उसी से मिलकर हमारा सॉल्यूशन बना होता है। तो सेल के बाहर का जो मीडियम हो सकता है वो याद रखिएगा आपका हाइपरटोनिक भी हो सकता है, हाइपोटोनिक या आइसोटोनिक हो सकता है, क्लियर है। There are few channel gates which allow the flow of water across the membrane, ठीक। अब होता क्या है कि मान लीजिए ये आपकी सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है, इस पर कुछ जो है चैनल्स होते हैं, ठीक है। चैनल्स क्या होते हैं, ये एक तरह के गेट होते हैं जो कि पदार्थों को जो है आवागमन करते हैं, यानी कि अंदर से बाहर या बाहर से अंदर की ओर जो है जाने देते हैं। कौन जाने देगा, आपका जो है परमेबल मेम्ब्रेन है, ठीक है। सिलेक्टिव जो परमेबल मेम्ब्रेन है वो कैसी होती है, चुनिंदा पदार्थ को ही अंदर या बाहर जाने देती है, क्लियर है। अब इसमें होता क्या है कि कब अंदर से बाहर, बाहर से अंदर जाता है, तो उसमें एक प्रोसेस होती है ऑस्मोसिस की। ऑस्मोसिस क्या चीज़ होती है, याद रखिएगा, जब हायर सॉल्वेंट से यानी कि हायर सॉल्वेंट कंसंट्रेशन से लोअर सॉल्वेंट कंसंट्रेशन की जब कोई मूवमेंट होता है, ठीक है, किसी सॉल्वेंट का, तो उसको हम क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस कहते हैं, क्लियर है। यानी कि कौन सा, फिर से एक बार मैं क्लियर कर रहा हूँ, हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर जब सॉल्वेंट का मूवमेंट होता है तो उसको हम ऑस्मोसिस कहते हैं, क्लियर है। चलिए अब इस ऑस्मोसिस की डेफिनेशन जो है अपने माइंड के अंदर रखिएगा, तभी जो है हम लोग हाइपरटोनिक, हाइपोटोनिक और आइसोटोनिक के कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकते हैं, उसको अच्छी तरह से समझ सकते हैं, क्लियर है। चलिए तो सबसे पहला हमारा क्या है, आइसोटोनिक मीडियम है, ठीक। The isotonic media, there is a balance of concentration of solutes and ion outside and inside the membrane of cell, ठीक है। यानी कि कह रहा है कि सेल जो हमारी परमेबल सेमी, सेमी परमेबल जो मेम्ब्रेन थे उसके बाहर और अंदर की ओर जो सॉल्यूट्स और आयन का जो कंसंट्रेशन होता है वो कैसा होता है, बराबर होता है, इक्वली होता है। जब इक्वल होता है तो यहाँ पे आप देखेंगे किसी भी प्रकार का मूवमेंट नहीं होगा। और याद रखिएगा आइसोटोनिक मीडियम ही एक ऐसा सबसे उपयुक्त मीडियम माना जाता है बैक्टीरिया के ग्रोथ के लिए। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा हाइपोटोनिक मीडियम। अब हाइपो का मतलब क्या होगा, कम हो गया, यानी कि यहाँ पे होगा क्या कि जो सेल के बाहर जो आपके सॉल्यूट थे और आयंस थे उनका कंसंट्रेशन कैसा होगा, कम होगा, जबकि सॉल्वेंट का कंसंट्रेशन कैसा होगा, ज़्यादा होगा। क्लियर है। उसका जस्ट अपोजिट कर दीजिए आप सेल के अंदर की तरफ, यानी कि आप कहेंगे कि यहाँ पर जो सॉल्वेंट का कंसंट्रेशन होगा कैसा होगा, कम होगा, जबकि सॉल्यूट और आपका जो आयंस है उनका कंसंट्रेशन कैसा होगा, ज़्यादा होगा। अब मैंने आपको ऑस्मोसिस की डेफिनेशन क्या बताई थी कि यहाँ पर जो सॉल्वेंट का मूवमेंट होता है वो हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर होगा, ठीक है। तो आप क्या क्या होगा, जो बैक्टीरिया की जो सेल होती है बाहर से जो सॉल्वेंट होगा वो अंदर की तरह मूवमेंट करेगा, तो होगा क्या, इसके परिणाम स्वरूप क्या होगा, with the result of this condition the cells become क्या हो जाएगी, स्वेल हो जाएगी, आपकी फूल जाएगी, हो सकता है कि वो फूल के फट भी जाए, ठीक है। तो याद रखिएगा ऐसी कंडीशन को हम क्या कहते हैं, हाइपोटोनिक मीडियम कहते हैं। क्लियर है। चलिए अगला क्या हमारा हाइपरटोनिक मीडियम। अब हाइपर का मतलब क्या होगा कि सेल के बाहर जो सॉल्यूट और आयंस थे उनका कंसंट्रेशन कैसा होगा, ज़्यादा होगा, जबकि अंदर सेल के अंदर कम होगा, ठीक। अब बाहर सेल के बाहर जो कंसंट्रेशन था सॉल्यूट और आपके आयंस का, उनका कंसंट्रेशन ज़्यादा है, तो उसका मतलब क्या होगा कि सॉल्वेंट का कंसंट्रेशन कैसा होगा, बाहर कम होगा, जबकि अंदर क्या होगा, ज़्यादा होगा। जब ज़्यादा है अंदर और बाहर कम है तो मूवमेंट कहाँ से होगा, अंदर से बाहर की तरफ, यानी कि जो भी सॉल्वेंट है वो सेल से बाहर निकलने लगेगा। देखिए फिगर में, देखिए यहाँ पे सेल से बाहर सॉल्वेंट जा रहा है, विद द रिजल्ट क्या होगा, इसके परिणाम से आप क्या होगा आपका जो सेल्स होंगी कैसे हो जाएंगी, सिकुड़ जाएंगी, श्रिंक हो जाएगी। क्लियर है। चलिए अब हम देखेंगे पीएच कि किस प्रकार जो है पीएच सेल के ग्रोथ को इफेक्ट कर सकता है, ठीक। The pH value ranges from zero to fourteen on a pH scale, ठीक। ये सभी लोग जानते हैं हम लोग कि पीएच स्केल पे जो वैल्यूज़ होती हैं वो जीरो से लेके फोर्टीन तक होती हैं। Clear. If the pH value is in between the zero to seven then it is called to acidic, ठीक। यदि वैल्यू जो है पीएच जीरो से सेवन की ओर लाई कर रही है तो उसको हम एसिडिक मीडियम कहते हैं। अगर सात वैल्यू आ रही है पीएच की तो वो न्यूट्रल मीडियम होता है। अगर सात से ज़्यादा होती है यानी कि सात से चौदह के बीच में होती है तो वो बेसिक या एल्कलाइन मीडियम होता है। क्लियर है। चलिए, sudden change in pH of cytoplasm may lead to death of cell. यदि साइटोप्लाज्म के पीएच में जो है अचानक परिवर्तन होने लग जाए तो ऐसे में क्या होती है, जो सेल्स होती हैं वो डेथ हो सकती है, उनकी मृत्यु हो सकती है। क्लियर है।
On the basis of pH bacteria are following. अब हम पीएच के आधार पर जो है बैक्टीरिया का क्लासिफिकेशन करेंगे। तो सबसे पहले क्या हमारा एसिडोफिल्स, जैसे कि नाम से स्पष्ट है फिल माने क्या होता है लविंग, यानी कि ऐसे बैक्टीरिया जो है आसानी से ग्रो कर जाएंगे एसिडिक मीडियम में, जिसमें यानी कि हायर जो है हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन होता है। क्लियर है। एग्जाम्पल याद रखिएगा, यहाँ पे जो पीएच वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है, 5.5 से कम होनी चाहिए, तभी जो है बैक्टीरिया आसानी से ग्रो कर पाएंगे और इसी कंडीशन में जो है हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होता है। क्लियर है। नेक्स्ट क्या हमारा वैसोफिल्स या एल्केलोफिल्स, ठीक है, यानी कि ऐसे बैक्टीरिया जो है किसको चाहेंगे, एल्कलाइन मीडियम को चाहेंगे, ठीक है, यानी कि ऐसे बैक्टीरिया जिनके लिए जो पीएच निर्धारित किया गया है 8.5, ठीक है, यहाँ पे जो बैक्टीरिया ग्रोथ करेंगे याद रखिएगा 8.5 से जब ज़्यादा पीएच होगा तो वो मीडियम कैसा होगा आपका, एल्कलाइन मीडियम होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा न्यूट्रोफिल्स है, ठीक है, they tend to grow around a neutral pH that is from 5.5 to 8.5, यानी कि कोई भी ऐसा बैक्टीरिया जो 5.5 से 8.5 में सबसे अच्छे तरीके से मूवमेंट ग्रो करते हैं वो बैक्टीरिया क्या कहलाते हैं आपके, न्यूट्रोफिल्स कहलाते हैं। ठीक, न्यूट्रोफिल्स आर मोस्टली पैथोजेनिक, और जो न्यूट्रोफिल्स होते हैं याद रखिएगा जो न्यूट्रोफिल्स बैक्टीरिया होते हैं जनरली ये ज़्यादातर पैथोजेनिक बैक्टीरिया होंगे जो ज़्यादातर बीमारी को कॉज करते हैं। क्लियर है। क्यों? क्योंकि इसी रेंज पर हमारी बॉडी का पीएच होता है 5.5 टू 8.5, इसीलिए इस केस में बैक्टीरिया सबसे ज़्यादा एक्टिव होगा। क्लियर है, और कॉज करेगा डिजीज़। ठीक है, चलिए चलिए अब हम देखेंगे ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन। ठीक है, the micro organism which need oxygen for its growth are called aerobes. ठीक है, यानी कि एरोबिक बैक्टीरिया। कोई भी एरोबिक बैक्टीरिया जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्रो करते हैं उन्हें हम एरोबिक बैक्टीरिया कहते हैं, और ऐसे बैक्टीरिया जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ग्रो करेंगे, ठीक है, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में ग्रो करेंगे तो उसको हम एनारोबिक बैक्टीरिया कहते हैं। क्लियर है। The oxygen is used for oxidizing and metabolizing the sugar और फैट्स एंड टू प्रोड्यूस एनर्जी. अब ऑक्सीजन का काम क्या होता है? ऑक्सीजन जो होता है ये मेटाबॉलाइजेशन के काम में आ जाता है, जैसे आपका शुगर या फैट है उसका ऑक्सीडेशन कर देता है, उसको तोड़ देता है, और ऐसे में जो एनर्जी निकलती है उसको वो उपभोग कर लेता है, उसको यूज़ कर लेगा। क्लियर है। Based on the requirement of oxygen concentration, oxygen concentration की आवश्यकता के आधार पर जो है बैक्टीरिया कई प्रकार के होते हैं। जैसे सबसे पहला हमारा क्या है, ऑब्लिगेट एरोब्स। ठीक है, तो ये जो बैक्टीरिया, बैक्टीरिया जो होते हैं ये हमेशा याद रखिएगा ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ही जो है केवल ग्रो करेंगे, और जहां ऑक्सीजन खत्म हुई वहां पे ये डाई हो जाएंगे, मर जाएंगे। क्लियर है। एग्जाम्पल याद रखिएगा माइक्रोकॉकस स्पीसीज। नेक्स्ट क्या हमारा फैकल्टेटिव एनारोब्स। तो फैकल्टेटिव का मतलब होता है विकल्प। ठीक है, तो विकल्प क्या है यहाँ समझिए, microbes can grow in the presence, ठीक, और एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन। अगर बैक्टीरिया जो है हमारे ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ग्रो कर सकता है और एब्सेंस में भी यहाँ ग्रो कर सकता है। ठीक, याद रखिएगा जब बैक्टीरिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्रो करता है तो ऐसे केस में जो उसको एनर्जी मिलती है कहाँ से मिलती है, तो याद रखिएगा टर्मिनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर।
टर्मिनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के थ्रू जो है वो लोग एनर्जी को एक्वायर कर लेते हैं। क्लियर है। अब जब ऑक्सीजन नहीं है तो उस केस में क्या होगा, एनर्जी कहाँ से वो लोग एक्वायर करेंगे, फर्मेंटेशन से, क्योंकि फर्मेंटेशन एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें किसी ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट नहीं होती है। फर्मेंटेशन क्या है, कार्बोहाइड्रेट का breakdown in the absence of oxygen is called a fermentation. ठीक है, यानी कि कार्बोहाइड्रेट का जब हम ऑक्सीकरण करते हैं ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में तो उसको हम क्या कहते हैं, फर्मेंटेशन कहते हैं। हिंदी में इसको किण्वन कहा जाता है। क्लियर है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, but greater growth in the presence of oxygen. यहाँ पर ऑक्सीजन अगर उपलब्ध होगी तो बैक्टीरिया जो है मैक्सिमम उसकी ग्रोथ होगी। क्लियर है। चलिए एग्जाम्पल याद रखिएगा, एस्चेरिचिया कोलाई। अगला क्या हमारा, ऑब्लिगेट एनारोब्स। तो these micro organism die in the presence of oxygen, यानी कि ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं, ऑक्सीजन की उपस्थिति में जो है डाई हो जाते हैं because of lack of enzymes such as superoxide dismutase, catalase and peroxidase. तो ये जो तीन एंजाइम्स होते हैं, सुपरऑक्साइड, सुपरऑक्साइड डिस्म्यूटेज, कैटालेज और परऑक्सीडेज, ठीक है, इनमें इन एंजाइम्स की कमी होती है, इसी कारण जो है अगर उनको ऑक्सीजन मिल रही है तो ऐसे केस में जो है बैक्टीरिया डेथ हो जाएगी। क्लियर है। एग्जाम्पल याद रखिएगा, क्लोस्ट्रीडियम। क्लियर है। चलिए अगला क्या हमारा, एरोटॉलरेंट एरोब्स, ठीक है, do not require oxygen for grow. ऐसे बैक्टीरिया को क्या होता है, ग्रो करने के लिए किसी भी ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, and hence can grow in its presence and absence. तो ऐसे जो बैक्टीरिया होते हैं ऑक्सीजन की उपस्थिति अथवा अनुपस्थिति दोनों में ही जो है ग्रो कर सकते हैं। तो such microbes have only fermentative types of respiration. यहाँ पे याद रखिएगा, यहाँ पे जो बैक्टीरिया रेस्पिरेशन करते हैं किसके द्वारा करेंगे, केवल और केवल फर्मेंटेटिव टाइप्स से जो है रेस्पिरेशन करते हैं। क्लियर है। चलिए अगला क्या हमारा, कैप्नोफिलिक, ठीक है, तो microbes that grow in presence of high concentration of carbon dioxide, यानी कि यहाँ पे जो बैक्टीरिया ग्रो करेंगे वो कौन सी कंडीशन करेंगे, जब कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन मैक्सिमम होता है, ज़्यादा होता है, तो उस केस में जो है माइक्रोब्स ग्रो करते हैं। तो ऐसे बैक्टीरिया क्या कहलाते हैं आपके, कैप्नोफिलिक बैक्टीरिया कहलाते हैं। क्लियर है। चलिए अब हम अगला फैक्टर देखेंगे मॉइस्चर, ठीक है। तो moisture is directly proportional to the growth of bacteria, ठीक है। कह रहा है कि जो मॉइस्चर होता है वो बैक्टीरिया के ग्रोथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। ये आपको किसी भी किताब में लिखा नहीं मिलेगा, ठीक है, इसको आप आसानी से समझ सकते हैं, इसको और भी जो है ज़्यादा हम इसमें लिख सकते हैं। कह रहा है कि अगर मॉइस्चर ज़्यादा है, ठीक है, मॉइस्चर अगर ज़्यादा होगा तो याद रखिएगा उस केस में जो है बैक्टीरिया की ग्रोथ भी ज़्यादा होगी। अगर मॉइस्चर आपका कम है तो बैक्टीरिया की ग्रोथ भी कम होगी। क्लियर। इसी प्रकार लाइट हमारा अगला फैक्टर है, तो light is inversely proportional to the growth of bacteria, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब है कि जो लाइट होती है, अगर आपकी लाइट ज़्यादा है तो उस केस में बैक्टीरिया की ग्रोथ जो है कम होगी, अगर लाइट कम है तो बैक्टीरिया की ग्रोथ जो है मैक्सिमम होगी। क्लियर है। चलिए अगला क्या हमारा टॉक्सिन्स फैक्टर है, तो in the presence of toxins bacteria can not grow. हमें अच्छी तरह से जानते हैं कि अगर आपने कोई पॉइजनस सब्सटेंस जो है ले लिया है, ठीक, कोई टॉक्सिन आपने ग्रहण कर लिया है, तो उस केस में क्या होता है कि बैक्टीरिया की जो ग्रोथ होती है बहुत ही मिनिमम हो जाती है। क्लियर है? अगला क्या हमारा फैक्टर कार्बन डाइऑक्साइड। तो carbon dioxide is important compound for growth of bacteria. ठीक है, अभी जैसे कि हमने आपको बताया था कैप्नोफिलिक बैक्टीरिया कौन होते हैं, जो कार्बन डाइऑक्साइड के प्रेजेंस में ग्रो करते हैं। तो इसका मतलब एक चीज़ तो हमें समझ आ गई कि कार्बन डाइऑक्साइड भी जो है एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है बैक्टीरिया के ग्रोथ के लिए। क्लियर है? चलिए, आशा करता हूँ कि टॉपिक को आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। टॉपिक कैसा लगा comment करके ज़रूर बताएं, और यदि आपको टॉपिक अच्छा लगा है तो उसे लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तब तक के लिए take care and bye bye, thank you so much.